हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नैस्डैक इंटर्न चैलेंज 2020 के बारे में, जिसे अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो आप नैस्डैक टेक्नोलॉजी पे internship कर पाएंगे और आपको यहाँ पे 50,000 पर मंथ का स्टाइपेंड भी मिलेगा। दोस्तों, इसके लिए computer science के स्टूडेंट जो अभी BCA, MCA, MSc या फिर BE BTech कर रहे हैं वो इस चैलेंज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वहीं पे दोस्तों अगर बात की जाए इस चैलेंज के फॉर्मेट की, तो यहाँ पे आपसे पहले तो दो प्रोग्रामिंग के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और साथ में आपसे 10 एनालिटिकल एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये Hackerearth के प्लेटफॉर्म पे ये चैलेंज कंप्लीट होगा। तो दोस्तों आगे की आज की इस वीडियो में हम देखते हैं कि क्या इसके रूल हैं, किस तरीके से आपको इसके लिए अप्लाई करना है और क्या इसके इंपॉर्टेंट डेट हैं। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, लेकिन इसके पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों अगर आप इस internship challenge में पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करने के बाद आप आ जाएंगे Hackerearth की इस ऑफिशियल वेबसाइट में। अब सबसे पहले अगर बात की जाए इसके इंपॉर्टेंट डेट और टाइम की, तो ये चैलेंज दोस्तों स्टार्ट होने वाला है 20 नवंबर मॉर्निंग नाइन ओ क्लॉक को, जो क्लोज होगा 20 नवंबर रात के 11 बजे, और ये दो घंटे का टेस्ट होने वाला है जिसमें आपसे दो प्रोग्रामिंग के क्वेश्चन और 10 एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दोस्तों क्योंकि आज 18 नवंबर है और ये 20 नवंबर को एंड होने वाला है, ऐसे में अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसके लिए जल्द से जल्द रजिस्टर कर दीजिए और इस नोटिफिकेशन के बारे में ज़्यादातर लोगों तक जल्द से जल्द इन्फॉर्मेशन को पहुंचाइए। अब अगर बात की जाए दोस्तों इस internship के डिटेल के बारे में, तो ये internship दोस्तों एक रिमोट internship होने वाली है जिसमें आपको इनके बैंगलोर ऑफिस में जाके इस internship को कंप्लीट करना होगा। बट अगर कोविड नाइन्टीन की वजह से लॉकडाउन लगा रहता है तो ये एक ऑनलाइन internship में कन्वर्ट हो जाएगा, जिसमें आपको घर बैठे हुए इस internship को करना होगा। और अगर आप इस internship को करेंगे तो आपको हर महीने पचास हज़ार रुपये ऐसा स्टाइपेंड मिलेगा। और इसके इंपॉर्टेंट डेट की बात की जाए कि ये internship कब स्टार्ट होने वाला है, तो ये स्टार्ट होने वाला है दोस्तों फर्स्ट जून 2021 को, जो एंड होगा थर्टी फर्स्ट जुलाई 2021 को। अगर बात की जाए इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो इसके लिए जितने भी computer science के स्टूडेंट हैं जो BE, BTech, MCA, MSc, BSc, BCA कर रहे हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जिनका ग्रेजुएशन ईयर 2022 है वो अप्लाई कर सकता है, और CGPA seven plus अगर आपका है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। लेकिन अगर आप 2021 में भी ग्रेजुएट होने वाले हैं तो भी अगर आप चाहें तो इसके लिए एक बार रजिस्टर्ड करके यहाँ पे एक बार अप्लाई करके देख सकते हैं। और अगर बात की जाए चैलेंज की फॉर्मेट की, तो यहाँ पे आपसे दो प्रोग्रामिंग के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और 10 एनालिटिकल एनालिटिकल एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। नीचे आने पे दोस्तों आपको यहाँ पे गाइडलाइंस देखने के लिए मिल जाएगा कि किस तरीके से आपको इस टेस्ट को अटेम्प्ट करना है, तो इस गाइडलाइन को आप एक बार ज़रूर पढ़िएगा। और अगर आप ये चाहते हैं कि किस तरीके का क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा जाएगा, किस तरीके की प्रोग्रामिंग आपसे यहाँ पे पूछे जाने वाली, किस तरीके का एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाने वाला है, उसका फॉर्मेट कैसे होने वाला है, अगर आप उसका प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको एफएक्यू सेक्शन पे सैम्पल चैलेंज का एक अलग से लिंक मिलेगा, जिस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने सैम्पल पेपर आने लग जाएंगे कि किस तरीके के क्वेश्चन आपको यहाँ पे पूछे जाने वाले हैं। यहाँ पे आप प्रोग्रामिंग का फॉर्मेट भी देख सकते हैं और जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो कौन कौन से लैंग्वेज पे आप इस प्रोग्राम को बना सकते हैं उन सबका इन्फॉर्मेशन आपके सामने यहाँ पे आने लग जाएगा। इसके अलावा आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस मिल जाएंगे और एमसीक्यू क्वेश्चन का सैम्पल क्वेश्चन भी यहाँ पे मिल जाएगा। तो आप एक बार इसके बारे में ज़रूर प्रैक्टिस करिएगा, क्योंकि कई बार जब हम अपने लोकल कंप्यूटर में प्रोग्राम को बना के रन करते हैं तो वो रन हो जाता है, बट जब हम उसे ऑनलाइन सबमिट करते हैं तो कई सारे टेस्ट केसेस कंप्लीट नहीं हो पाते हैं। तो अगर आप इसका एक बार सैम्पल पेपर सॉल्व कर लेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। अब अगर आप इसके लिए रजिस्टर्ड करना चाह रहे हैं तो ऊपर आने पे दोस्तों आपको यहाँ पे रजिस्टर्ड का एक सिंपल सा बटन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और इसके बाद आपके सामने एक फॉर्म आता है जिसमें आपको अपना full name, gender, location, mobile number, आपके कॉलेज का नाम, डिग्री, अगर आप कंप्यूटर से computer science स्ट्रीम से है तो वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। सीजीपीए में आपको अपना, अगर आपका परसेंटेज है तो आपको उसको सीजीपीए में कन्वर्ट करके लिखना है, या फिर अगर आपका परसेंटेज है तो यहाँ पे परसेंटेज का भी ऑप्शन दिया गया है, आप उसमें भी अपने डिटेल को यहाँ पे फिल कर सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को आपको यहाँ पे फिल कर देना है और अपना रिज्यूम यहाँ पे अपलोड करना है और रजिस्टर फॉर चैलेंज पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म आता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसका जो रिजल्ट है वो आने वाला है 27 नवंबर को। दोस्तों अगर आप यहाँ पे रजिस्टर कर लेंगे तो जब भी आपका टेस्ट होने वाला रहेगा उसके तीन घंटे पहले आपको ईमेल पे एक नोटिफिकेशन भी आएगा। तो दोस्तों इसके लिए अगर आपने अभी तक रजिस्टर नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसके लिए जल्द से जल्द रजिस्टर कर लीजिए और ज़्यादातर स्टूडेंट तक इस नोटिफिकेशन को पहुँचाइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही आप हमारे telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उससे भी ज्वाइन कर लीजिए। Thank you.